आज हम सुनेंगे राम कथा की महिमा भगवान श्री राम और लक्ष्मन माता सीता के साथ पिता दर्श्रत की आज्या पालन के लिए पनवास को चल दिये रास्ते में सारे तीर्थ, गंगा, यमुना, गौमती आधी में तरपन किया वन ने फल, फूल, कंद, मूल खाकर जीवन यापन कर रहे थे कार्टिक मास एकंग को राम जी की आज्या से लक्ष्मन जी कंद, मूल फल तोड़ कर लाए और सीता जी के आगे रख दिये सीता जी ने उनकी चार पत्तले बनाई लक्ष्मन जी पूशने लगे माता आपने चार पत्तले किस के लिए बनाई हैं सीता माता बोली एक पत्तल राम जी की एक पत्तल लक्ष्मन जी की एक पत्तल गव माता की और एक पत्तल मेरी राम और लक्ष्मन जी ने अपनी अपनी पत्तले उठा ली और एक गव माता के आगे रखती सीता माता ने अपनी पतल नहीं उठाई और नहीं गव माता ने राम जी ने सीता जी से पूछा आपने फलाहर क्यों नहीं किया तब सीता जी ने कहा मेरा तो राम कथा कहने का मियम है राम कथा कहने से पहले में फलाहर नहीं करूंगी तब राम जी ने कहा राम कथा मुझे सुना दो सीता जी बोली आप तो मेरे पतिदेव हैं आपको राम कथा कैसे सुनाओंगी लक्षमन जी ने कहा माता आप मुझे राम कथा सुना दो सीता जी बोली आप तो मेरे देवर हैं औरतों की बातें औरते ही जानती हैं, तब लक्षमन जी सोचने लगे कि वन्य औरते कहां से आएंगी, तब लक्षमन जी ने धर्ती पर एक मारा नगरी बसा दी, उस नगरी में सबी चीजें जैसे महल, मालिया, कपड़ा, बर्तन, काम करने की सबी चीजें सोने की थी, उस में आदमी और औरतों सभी को बहुत गर्व था कोई भी रेक्पी गरीब नहीं था राजा से लेकर सफाई करने वाले तक गर्व में पागल थे सीता जी कुए पर गई वहाँ पनहारिया पानी भरने आई थी उनका मटका जालर इंड़नी सब चीजे सोने की थी सीता जी कुए पर बैठी औरतों से राम राम बोली पर किसी ने भी राम राम का जवाब नहीं दिया क्योंकि वे सब तो गर्व में डूबी हुई थी थोड़ी देर में एक डावडी आई सीता जी ने उसे भी राम राम कहा और बोली तुम मेरी राम कथा सुन लो डावडी बोली आपकी राम कथा मैं नहीं सुनती मैं तो अपने घर को जा रही हूँ सीता जी बोली मेरी राम लक्षमन भूके हैं डावडी बोली कौन से राम लक्षमन मैं तो घर को जा रही हूँ मुझे मेरी मा बुला रही है इतना कहे कर डावडी अपने घर को चल दी सीता जी को उस पर बड़ा क्रोधाया पूरी सोने की नगरी पीतल की हो गई डावडी की मा ने पूछा जेवर, मटका, इंडिनी सब खोटा कहां से कर लाई डावडी ने कहा मुझे नहीं पता मैं तो जो पहने हुए थी वही लेकर आई हूँ पर कुए पे एक बहुत ही सुन्दर सी तपस्विनी बैठी हुई थी उसने कहा था कि मेरी राम कथा सुन लो परंदू मैंने तो मना कर दिया जिससे उसने कुछ टोटका कर दिया होगा तो पता नहीं मुझे मा बोली जाओ और उसकी राम कथा सुनाओ वो तपस्विनी नहीं है वो तो सीता जी है वापस जाओ अपने घर में रिध्धी सिद्धी हो जाएगी अपनी तो पूरी नगरी ही पीतल की हो गई है डावडी बोली मैं तो वापस नहीं जाओंगी इतने में बेटे की बहु वहाँ आ गई उसने कहा आपकी आग्या हो तो मैं सीता जी के दर्शन कराओ मा और राम कथा भी सुनाओंगी सासु बोली जा बेटी सीता जी की राम कथा सुन कर आना गहना कपड़ा सब पीपल का ही पहंजा बहु कुए पर जाकर बैट गई खाली मटका पानी से भरती और फिर खाली कर देती यह देखकर सीता जी बोली तुमारे घर में कोई काम नहीं है क्या बहु बोली माता मैं तो सारा काम निप्टा कर आई हूँ तब सीता जी बोली तुने मुझे माता कहा है यह सुनकर मेरा मन हर्शित हो रहा है अगर समय हो तो मेरी राम कथा सुन लो बहु बोली हां माता आप राम कथा सुनाईए आपकी रामकथा सुनकर ही मैं घर को जाऊंगी सीता जी ने कहा तुने मेरी इज़त रखी भगवान तेरी इज़त रखेंगे हमारी मृत्यू लोग में तुने सहायता की है भगवान तेरी स्वर्ग लोग में सहायता करेंगे सीता माता ने रामकता कहने शुरू कर दी और बहु रामकता सुनने लगी आओ राम बैठो राम जल भर जारी लाई राम कीकर कीदा तुन लाई राम खंडा पानी भर लाई राम सै परिवार पधारो राम जुगला टोपी पहनो राम कढा कलंगी पहनो राम माखन मिश्री लाई राम माखन मिश्री खाओ राम सर्ण सिंगासन लाई राम सर्ण सिंगासन बैठो राम जालर टिकोरा लाई राम जालर टिकोरा बजाऊं राम, शंक द्वनी लाई राम जुक जुक पाम लागूं राम, निरखता रोमन मोहे राम शरण अपनी लेलो राम, दूद कटोरा लाई राम सीता चरंद बाए राम, सुख वर सेज सो राम जालर पंखा ढोलो राम, हमे राम, तुम हे राम रोम रोम में बसो श्री राम, घट घट में भी राजो श्री राम मुख में तुलसी बोलो राम, खाली बैटे करे क्या काम जब बोलो जब राम ही राम, बोलो पंची राम ही राम पूर्ण होए सब के काम, मेवा चरंजी लाई राम रुच रुच भोग लगाओ राम, खटा मीठा चक्खो राम चर्खा पर खो लाई राम, चर्खा पर खो चक्खो राम जो भाए सोले लो राम, मन में धोका न रखना राम राम कथा पूर्ण हुई तब सीता जी बोली तुमने हमारी राम कथा सुनी हमारी सहयता की तुमने हमारे भूगी राम लक्षमन को खाना खिलवाया भगवान तुमको सातो स्वर्ग का सुख देगा सीता माता का आज शिर्वाद ले बहू अपने घर को जाने लगी तो सीता जी ने अपने गले का हार उतार कर बहू को पहना दिया बहु अपने घर जाकर सासु जी से बोली मेरा मटका सिर से उतारो सासु जी बोली है बेटी हीरा पन्ना का गेहना कपड़ा और मटका और सिर का जालर इंडनी हीरा से जहे मिला रहे हैं ये सारी चीज़े तो कहां से लाई राजा जी सुनेंगे तो डंड देंगे बहु बोली मैं तो सीता जी से उनकी राम कथा सुनकर आ रही हूँ उन्हीं की किरपा से यह सब कुछ मुझे मिला है सासु बोली ठीक है रोज तुम राम कथा सुनकर आया करो बहु रोज सीता जी के पास जाकर राम कथा सुनने लगी सुनते सुनते एक वर्ष पीत गया तब बहु ने कहा माता कहानी का उद्यापन बताओ सीतर जी बोली साथ लड्डू एक मारियन लेना और उसके साथ भाग करना एक भाग मंदिर में चड़ाना मंदिर बनाने के जितना फल मिलेगा एक भाग तलाप में चड़ाने से तलाप खुदवाने जितना धर्म होगा एक भाग भागवत पर चड़ाना उससे भागवत सुनने का फल मिलेगा एक भाग तुलसी पर चड़ाने से तुलसी की शादी करने जितना फल मिलेगा एक भाग क्वारी कन्या को देने से कन्यादान करने का फल मिलेगा एक भाग ब्राम्मन को देने से ब्राम्मन को खाना खिलाने जितना फल मिलेगा और एक अंतिम भाग सूर्य भगवान को चड़ाना उससे 33 करोर देवी देवताओं को भोग लगाने जितना फल मिलेगा बहु जल्दी जल्दी घड़ा गई साथ लड्डू और एक नारियल लाई उसमें उसके साथ बराबर भाग किये एक भाग मंदिर में, एक भाग तलाब में, एक भाग बागवत में, एक तोसी में, एक कन्या को, एक भ्राम्मन को और एक सूर्य भगवान को चड़ा दिया सूर्य भगवान को चड़ाने से 23 करोर देवी देवताओं ने भोग लगा लिया अब बहु फिर सीता जी के पास आई और बोली माता मैंने सबका उद्यापन कर दिया है सीता जी बोली अच्छा बहु अब बैठ जाओ साथ दिनों बाद वैकुंत धाम से विमान आएगा सो साथ दिनों के बाद बैकुंट धाम से विमान रिमजिम रिमजिम करता हुआ आया बहु बोली सासु जी विमान आया है आप भी चलो सासु जी बोली बहु मैं अकेली कैसे जाओं अपने सासु जी को भी ले चल अपने माता पिता को भी ले लो भाई, बंदू, कुटुंब, कबीलों को सभी को ले लो अड़ोसी पड़ोसियों को भी लो बहु ने सब को विमान में बिठा लिया विमान फिर भी खाली रहा इतनी में नंदरानी आई और बोली भाबी मुझे भी विमान में बिठालो माता ने देखा विमान में जगे ही नहीं है बहु सीता जी से बोली माता हमारी नंद को भी बिठाओ सीता जी बोली तुमारी नंद गमंड से भरी हुई है और हमारा विमान कच्छे धागे से बना हुआ है वह तूट जाएगा नंद बोली भावी मैं यहां अकेली कैसे रहूंगी मुझे सांप बिच्छू खा जाएंगे भावी बोली अपनी करनी आप ही भोगो हम अपनी करनी से सीता माता के साथ जा रहे हैं इतने में बहू अपने पती के साथ विमान में विराजपान हो गई यह देखकर नगर के सभी लोग इखटे हो गए और पूछने लगे बहू तुमने ऐसा कौन सा धर्म का कार्य किया जो सब लोग सीता जी के साथ विमान में बैठकर वेकुंट धाम जा रहे हो आपने रमायन का पाठ किया गीता का पाठ किया या कोई और अखंड पुन्न किया है जिससे स्वर्ग से विमान लेने आया है बहू बोली मैंने तो केवल सीता माता से रामकता सुनी थी और उसका उद्यापन किया था नगरी के लोग कहने लगे पहू हमें भी रामकता सुनाओ। बहू ने सब को रामकता सुनाई। रामकता संपूर्ण होते ही पूरी नगरी सोने की हो गई। सभी देविदेटा सीधा माता की जैजैकार करने लगे। इसी प्रकार की अन्यवरत एवं पौरानिक कता कहानियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करें ताकि आप भी दोसरों तक इन्हें पहुचा कर तर्मलाब प्राप्त कर सकें।